Hello everyone, I am Manisha Prajapat and I welcome you all the Digital Tyari platform. तो बात चल रही थी Indian Economy की और काफी सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हम लोगों ने कवर कर लिए थे। आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे National Income, ठीक है, राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बहुत बार आपके SSC ने National Income से सवाल पूछा है, तो थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक। चलिए, National Income. सबसे पहले मैं आप लोगों से एक सवाल पूछती हूं। अगर मैं आप लोगों से ये पूछूं कि आप लोगों की इनकम क्या है, तो आप लोग कहोगे मैडम क्यों मतलब जले पे नमक छिड़क रहे हो, चार महीनों से हम लोग तैयारी में लगे हैं, किसी रिश्तेदार से भी नहीं मिले हैं, पॉकेट खाली पड़ी है। चलो ठीक है, मैं तुम्हारे जले पे नमक नहीं छिड़क रही। ये बताइए कि आपके परिवार की इनकम क्या है, आपकी फैमिली इनकम क्या है। तो आप कहेंगे मैडम मेरे पापा गवर्नमेंट जॉब करते हैं और चालीस हजार रुपए वहां से हमारे तनख्वाह आती है, ठीक है। हमारे एक पुराना घर है जिसको पापा ने रेंट पे दे रखा है और वहां से बीस हजार रुपए का रेंट आता है, किराया आता है, ठीक है। चालीस हजार आपके पापा की सैलरी है, बीस हजार रुपए क्या आ रहा है, रेंट आ रहा है, ठीक है। हमारे गांव में एक खेत भी है, खेत से हमको बीस हजार रुपए की इनकम होती है, ठीक है। और मैडम मेरी मम्मी भी स्कूल में पढ़ाती है और तीस हजार रुपए मम्मी की सैलरी है। तो जब मैंने पूछा कि आपकी फैमिली की इनकम क्या है, तो आपने बहुत ही आसानी से बता दिया। आपने बताया कितना हुआ, चालीस, साठ, अस्सी, ठीक, एक लाख दस हजार रुपए। आपने बड़ी आसानी से बता दिया कि मेरे परिवार की इनकम क्या है, एक लाख दस हजार रुपए, ठीक है। यह है परिवार की आय। यानी कि आपने क्या किया कि परिवार के सभी सदस्यों की सभी स्रोतों से होने वाली इनकम को जब आपने ऐड किया तो आपने कहा कि ये हमारी फैमिली की इनकम है, ठीक। ये का ये कॉन्सेप्ट आपको कहां लगाना है, आपके National Income में लगाना है। बहुत सारे कॉन्सेप्ट है National Income के, बिना कुछ डिस्कस किए हम सीधा आते हैं आपके GDP पे। आपका पहला कॉन्सेप्ट GDP, ठीक, और ये है आपका GNP, gross domestic product, gross national product, ठीक है। चलिए, जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया है उसको आपके इंडिया पर लागू करते हैं हम। ये आपका इंडिया है, ठीक है। थोड़ा सा ड्राइंग खराब हो सकती है पर ठीक है। यहां पर ऐसे झिरमिर झिरमिर पानी बह रहा है और यहां पर एक और देश है आपका फेवरेट देश यूएसए, ठीक है।
इस भारत में आपके तीन लोग रहते हैं। एक रहता है आपका आर आई एल यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज, ठीक। एक रहता है आपका मैगडी, जिसके भरोसे आप जिंदा हैं, जिसका पिज्जा खा के आप जिंदा हैं। और एक यहाँ पे रहता है आपका, चलिए लॉयर, ठीक है, लॉयर। सेम के सेम चीज हम यहाँ अप्लाई करते हैं। ये है आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज, ये है मैगडी और ये है आपका लॉयर, ठीक है। GDP के लिए एक लाइन लिखवा रही मैं आपको, अगर इतनी सी स्लाइड आपको समझ में आ जाती है मतलब आपको National Income समझ में आ जाएगा। बहुत ध्यान से देखना। GDP कहता है कि भारत की, भारत की धरती पर कमाई हुई इनकम, कमाई हुई इनकम या फिर आय। भारत की धरती पर कमाई हुई इनकम कौन बोलता है? आपका GDP. और इधर आपका GNP, भारतवासी की आय, भारतवासी की आय। ये दो चीजें अगर आपको समझ में आ जाती है तो आपको National Income पूरा पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि क्या रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत की धरती पर कमा रहा है, तो आप कहेंगे हाँ मैडम, रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत की धरती पर कमा रहा है। तो GDP में हम क्या क्या लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज, आरआईएल को लिख सकते हैं। चलिए, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि क्या आपका मैगडी भारत की धरती पर कमा रहा है, तो आप कहेंगे हाँ मैम, मैगडी भारत का बच्चा नहीं है, यूएसए का बच्चा है, लेकिन भारत की धरती पर कमा रहा है, ठीक। तो क्या मैं GDP में आपके मैगडी को कैलकुलेट कर सकती हूँ? ठीक, ये है आपका मैगडी और यह है आपका लॉयर। यहां पर मैं लिखती हूं धोखेबाज। क्या लिखा है? धोखेबाज। लॉयर धोखेबाज नहीं होते हैं, देश के सेवक होते हैं। मैंने सिर्फ एग्जाम्पल के लिए एग्जाम्पल लिया है, ठीक है, समझाने के लिए। ये लॉयर क्या करता है? लॉयर ने पढ़ाई करी इंडिया से और यूएसए जाके जॉब कर रहा है। और मैंने लिखा है कि GDP में क्या कैलकुलेट होगा? भारत की धरती पर कमाई हुई इनकम। तो आप कहेंगे, अगर मैं पूछती हूं कि क्या लॉयर की इनकम को आप GDP में कैलकुलेट करेंगे, तो आप कहेंगे नहीं नहीं मैडम, लॉयर भारत का बच्चा है लेकिन भारत की धरती पर नहीं कमा रहा, तो हम इसको GDP में कैलकुलेट नहीं करेंगे, ठीक। यानी कि कुल मिला के GDP में किसको इंक्लूड करते हैं? भारत की धरती पर कमाई हुई आय। रिलायंस भारत का बच्चा है, भारत की धरती पर कमा रहा है, तो GDP में कैलकुलेट होगा। मैकडी यूएसए का बच्चा है लेकिन भारत की धरती पर कमा रहा है, मैकडी यूएसए का बच्चा है लेकिन भारत की धरती पर कमा रहा है, तो GDP में इंक्लूड होगा। लेकिन लॉयर भारत का बच्चा है लेकिन भारत की धरती पर नहीं कमा रहा, तो हम इसको इंक्लूड GDP में नहीं करेंगे, ठीक है। इस साइड में है आपकी GNP, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट।
आपकी GDP क्या थोड़ी सी रूड होती है, लेकिन GNP जो है ना वो थोड़ी सी इमोशनल होती है, इमोशनल होती है और कहती है कि भारतवासी की आय, भारतवासी की आय को हम किसमें इंक्लूड करेंगे? GNP में। देखते हैं कैसे। क्या रिलायंस इंडस्ट्रीज भारतवासी है? हाँ मैडम, रिलायंस इंडस्ट्रीज भारतवासी है। चलिए, इसका मतलब आरआईएल की इनकम इंक्लूड होगी। क्या मैगडी भारतवासी है? नहीं नहीं मैडम, मैगडी भारत की धरती पर जरूर कमा रहा है लेकिन भारतवासी नहीं है, तो GNP में हम मैगडी को इंक्लूड नहीं करेंगे। ठीक है, यह है आपका लॉयर। क्या लॉयर भारतवासी है? तो आप कहेंगे हाँ मैडम, वो यूएसए में जाके कमा रहा है लेकिन लॉयर है क्या? भारतवासी। जब सुबह का भूला शाम को लौट कर आएगा तो इनकम तो देश में ही लेके आएगा। GNP क्या है? इमोशनल है। क्या काफी बच्चे भी होते हैं जो माँ बाप को छोड़ के चले जाते हैं, ठीक है, तो माँ बाप क्या संतुष्ट होते हैं कि चलो आ, हमें कोई इनकम नहीं दे रहा लेकिन जहां पर भी है खुद तो कमा रहा है, होता है ना। तो बिल्कुल वैसे ही GNP कहता है कि ये लॉयर है तो भारत का बच्चा, भले यूएसए में कमा रहा है, लौट कर तो भारत में ही आएगा, तो कमाई कहाँ लेके आएगा? भारत में ही लेके आएगा। कहने का मतलब आपको ये याद रखना है कि भारतवासी की अगर कोई इनकम है, भले वो विदेश में जनरेट क्यों ना हुई हो, हम किसमें इंक्लूड कर लेंगे? GNP में। तो हम यहाँ पे किसको इंक्लूड कर लेंगे? आपके लॉयर को। ठीक है, याद रहेगा। अगर आपको ये इतना एग्जाम्पल समझ आ गया है और मेरी इतनी सी बात समझ में आ गई है कि भारत की धरती पर कमाई हुई इनकम और भारतवासी की इनकम, तो आपको पूरा का पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। अब चैप्टर को शुरू करते हैं। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, वैसे तो मैंने आपको बता दिया कि GDP क्या होता है, ठीक है, GNP क्या होता है, थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। लिखा है कि it is a monetary value of all final goods and services produced in domestic territory of a country within a specific time period. एक विशिष्ट समय अवधि के भीतर देश के घरेलू क्षेत्र में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का जो मौद्रिक मूल्य होता है उसी को कहते हैं हम GDP. यहां पर चार इंपॉर्टेंट टर्म आप लोगों के सामने निकल के आई। पहली है मॉनेटरी वैल्यू यानी कि मौद्रिक मूल्य, ठीक। दूसरी है all final goods and services, बहुत ध्यान से समझना है, क्वेश्चन आएगा आपका, ठीक, यानी कि सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाएं। तीसरा है आपका डोमेस्टिक टेरिटरी यानी कि घरेलू क्षेत्र, और चौथा है अ स्पेसिफिक टाइम पीरियड यानी कि एक विशिष्ट समय अवधि।
ये चार टर्म आप लोगों के सामने निकल कर आई है, थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं इसको। सबसे पहले समझते हैं कि एक निश्चित समय अवधि क्या है। डेफिनेशन आपको समझ में आ गई, क्या बोला गया है कि एक विशिष्ट समय अवधि में देश के भीतर जो घरेलू क्षेत्र है उसमें उत्पादित जितनी भी अंतिम वस्तुएं और सेवाएं हैं उन सभी का जो मौद्रिक मूल्य होगा वही GDP होगा। और मैंने जब शुरुआत में आपको समझाया था तभी मैंने GDP को लेके क्या समझाया था कि भारत की धरती पर जनरेट होने वाली इनकम, यही बोला था। आ गई बात समझ में? चलिए सबसे पहले देखते हैं कि निश्चित समय अवधि क्या है। अब आपसे कोई पूछे कि आज की GDP क्या है देश की, तो आज की कोई GDP नहीं होती है, ठीक है। मान लीजिए आज की, मान लीजिए आज कोई पर्टिकुलर डेट है, तो आपसे पूछ ले कि इस पर्टिकुलर डेट की GDP क्या है, तो उस पर्टिकुलर डेट की कोई GDP नहीं होती है। उसके लिए क्या होती है, एक निश्चित समय सीमा होती है। और हमारे लिए भारत में GDP की गणना एक वित्तीय वर्ष के लिए की जाती है, एक फाइनेंशियल ईयर के लिए की जाती है, ठीक है। एक फाइनेंशियल ईयर के लिए GDP कैलकुलेट की जाती है और वो फाइनेंशियल ईयर होता है हमारा एक फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेके इकतीस मार्च, थर्टी फर्स्ट मार्च। पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। एक वित्तीय वर्ष के लिए GDP की गणना की जाती है। वित्तीय वर्ष है आपका एक अप्रैल से इकतीस मार्च, या फिर क्वार्टरली गणना की जाती है, यानी तिमाही GDP की गणना की जाती है। आपके पूरे एक साल में बारह महीने होते हैं, क्या किया जाता है, चार टुकड़ों में बांट देंगे, ठीक है। ये हो गया आपका quarter one, quarter two, quarter three, quarter four, ठीक है। यहां पर आ जाएगा आपका अप्रैल, मई, जून, ठीक, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, ठीक। एक वित्तीय वर्ष के लिए गणना की जाती है और तिमाही गणना भी की जाती है, यानी क्वार्टरली गणना भी की जाती है। तिमाही लिख, लिख सकते हैं आप इसको, तिमाही। तो समझ में आ गया एक निश्चित समय सीमा क्या है। जैसे मान लीजिए अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, ठीक, तो उसकी पूरे महीने की सैलरी होगी। आप ऐसे थोड़ी ना पूछेंगे कि आज की तुम्हारी सैलरी क्या है। तो ठीक वैसे ही GDP किसी पर्टिकुलर दिन की नहीं होती है, एक निश्चित समय अवधि की होती है और वो समय अवधि आपकी हो सकती है एक साल, यानी कि एक वित्तीय वर्ष, जो इंडिया में है हमारा first April to thirty first March, या फिर GDP को हम तिमाही यानी क्वार्टरली भी कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, जो मैंने आपको समझा दिया है। नेक्स्ट आपके सामने टर्म आ रही है घरेलू सीमा, डोमेस्टिक टेरिटरी, यानी कि इसके अंतर्गत भौगोलिक सीमा या फिर क्षेत्र हमारा इंक्लूड है।
समझ में आता है इतना आपको? ठीक है। एक तो हमने डोमेस्टिक टेरिटरी में हमारी जो भौगोलिक सीमा है उसको काउंट किया है कि देश की सीमाओं के भीतर जो उत्पादन हो रहा है, जो वस्तु और सेवाओं का मूल्य है, उनका मौद्रिक मूल्य हम GDP बोल रहे हैं। और हम घरेलू सीमा में कुछ और चीजों को भी इंक्लूड करते हैं। भौगोलिक सीमा के अतिरिक्त निम्न को भी जब हम गणना करेंगे तो उस समय भौगोलिक सीमा ही माना जाता है। कौन कौन सी चीजें देखिए, पहला है आपका 200 नॉटिकल माइल तक के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन यानी कि अनन्य आर्थिक क्षेत्र को। दूसरा है आपका विदेशों में स्थित भारतीय और रक्षा अड्डे, और तीसरा है भारत में पंजीकृत जहाज और विमान। एक एक को समझते हैं। देखिए एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है, यहाँ पे लिखा है 200 न्यूटिकल माइल। ये देखिए ये कोई देश है, अगर इसकी बाउंड्री समुद्र से लग रही है तो उसको हम बोलेंगे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। तो क्या होगा कि 200 न्यूटिकल माइल तक, यहां तक मान लीजिए ये 200 एनएम है, यहां पर भी अगर कोई प्रोडक्शन हो रहा है तो उसको हम किसमें इंक्लूड करेंगे, हमारे GDP में। ठीक, इतना ही आपको समझ। मान लीजिए यहां पर कोई तेल का कुआं है, वहां से कच्चा तेल निकल रहा है, तो इसको हम किसमें इंक्लूड कर लेंगे, GDP में। ठीक, क्या लिखा हुआ है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, और लिखा है 200 नॉटिकल माइल। सीमा आपको याद रखनी और उसको हम किसमें इंक्लूड कर लेंगे, GDP में। ठीक, चलिए नेक्स्ट है विदेशों में स्थित भारतीय और रक्षा अड्डे, Indian embassy and defence bases situated abroad, इनको भी हम किसमें इंक्लूड करते हैं, GDP में। अब मान लीजिए हमारे भारत का कोई एम्बेसडर है, ठीक है, और विदेश में कहीं किसी एम्बेसी में रह रहा है, ठीक है, विदेश की किसी एम्बेसी में रह रहा है। अब आप कहेंगे कि मैम वहां जाके वो क्या प्रोडक्शन कर रहा होगा, क्या वस्तुएं सेवाएं उत्पादित कर रहा होगा, मतलब जाके कोई पकौड़े थोड़ा ना तल रहा होगा वहां पे, कौन सी वस्तु का उत्पादन कर रहा होगा, ठीक, कौन सा कोई तेल के कुएं में से कच्चा तेल निकाल रहा होगा, पकौड़े नहीं तल रहा होगा, लेकिन हो सकता है कि आपके आपका भारतीय एम्बेसडर है, ठीक है, विदेश में रह रहा है, एम्बेसी में रह रहा है, मान लीजिए यूएसए में रह रहा है। अब यूएसए के किसी बंदे को अगर भारत आना है तो उसको वहां पे क्या चाहिए, वीजा चाहिए, ठीक है, तो उस एम्बेसी से उसको क्या इश्यू करवाना पड़ेगा, वीजा इश्यू करवाना पड़ेगा, और वीजा वीजा इश्यू करवाने के बदले वो क्या देगा, कुछ ना कुछ फीस देगा। सर्विस जनरेट हुई, कुछ फीस दी, तो उस अमाउंट को हम कहां पे इंक्लूड कर लेंगे, GDP में। ठीक, चलिए नेक्स्ट है भारत में पंजीकृत जहाज और विमान, ठीक है, शिप्स एंड एयरक्राफ्ट्स, ठीक है। अब मान लीजिए एयर इंडिया का एग्जांपल ले लेते हैं। एयर इंडिया की प्लेन उड़ी, ठीक है, और यहां से गई लंदन, फिर लंदन से पेरिस, तो हवा में उड़ रहे हैं क्योंकि वो भारत में पंजीकृत है, तो फ्लाइट में आपको बहुत सारी तरह की सर्विसेज मिलती है, जैसे कि आपको मान लीजिए फूड पिज्जा मिल रहा है, तो पिज्जा के बदले आप कुछ ना कुछ पे करेंगे, एयर इंडिया आपसे कुछ चार्ज करेगा, ठीक है, सैंडविच मिल रहा है, पानी की बोतल मिल रही है, तो हालांकि वो जो सेवाएं प्रोड्यूस हो रही हैं वो हवा में रहकर हो रही हैं, कोई भौगोलिक क्षेत्र में रहकर नहीं हो रही, लेकिन क्योंकि वो विमान जो है, एयरक्राफ्ट जो है वो भारत में पंजीकृत है, तो वहां से होने वाली जो इनकम है उसको भी हम GDP में कैलकुलेट कर लेंगे। तो इन तीनों को भौगोलिक क्षेत्र में ही इंक्लूड किया जाता है जब GDP की कैलकुलेशन की जाती है, और जो भौगोलिक सीमा है उसको तो इंक्लूड किया ही जाता है। तो आई होप कि आप लोगों को डोमेस्टिक टेरिटरी क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। क्या बताया था हमने? एक विशिष्ट समय अवधि हमने पढ़ लिया, घरेलू क्षेत्र हमने पढ़ लिया, हमारे पास में बचे हैं सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाएं और मौद्रिक मूल्य, इनको भी हम डिटेल में थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है सभी अंतिम सामान और वस्तुएं, इसको हम GDP में इंक्लूड करेंगे। कैसे? अंतिम वस्तुएं क्या होता है? देखिए, मान लीजिए ये कोई कार है, ठीक है, जो प्रोड्यूस हो रही है। मान लीजिए ये कोई इकोनॉमी है, इस इकोनॉमी में एक कार प्रोड्यूस हो रही है और इस इकोनॉमी में टायर प्रोड्यूस हो रहे हैं, टायर, ठीक है। अब जब कार प्रोड्यूस होगी तो उसमें एक कार में चार पहिए भी लगेंगे और यहां पर भी क्या हो रहे हैं, टायर प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो हम यहाँ पे कहते हैं कि GDP की गणना करते समय मध्यस्थ वस्तुएं जो हैं उनकी गणना की नहीं की जाती, जो अंतिम वस्तुएं हैं उनकी गणना की जाती है। तो कार क्या है? हमारी अंतिम वस्तु है, हमारा फाइनल प्रोडक्ट है। लेकिन टायर क्या है? एक मध्यस्थ वस्तु है। तो कहा है कि मध्यस्थ वस्तु को कैलकुलेट नहीं करेंगे, क्योंकि मान लीजिए ये चार टायर प्रोड्यूस हुए, ये चार टायर आपकी कार में लग गए, तो अगर हमने कार को भी इंक्लूड कर लिया, टायर को भी कर लिया, तो आपके टायर दो बार इंक्लूड हो गए। मध्यस्थ वस्तुओं को इंक्लूड नहीं करेंगे, जो फाइनल गुड्स हैं, सर्विसेज हैं, उन्हीं को हम इंक्लूड करेंगे। ऐसा कहा गया है सभी अंतिम वस्तुएं और सेवाएं। आई होप कि क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट पॉइंट हमारे सामने बचा है मौद्रिक मूल्य। अब देखिए मौद्रिक मूल्य क्यों जरूरी है? मान लीजिए एक देश है, वहां पर एक किसान है, किसान का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। किसान से पूछ, मान लीजिए वो रबी की फसल भी करता है और खरीफ की फसल भी कर रहा है, यानी एक साल में प्रोडक्शन कर रहा है। हमने उससे पूछा कि पूरे साल में कितना प्रोडक्शन हुआ। मान लीजिए उसने कहा कि तीन क्विंटल तीन क्विंटल गेहूं प्रोड्यूस हुए, ठीक। इसने कहा कि तीन क्विंटल गेहूं प्रोड्यूस हुए हैं। अगले साल हम उस किसान के पास गए और हमने कहा कि इस साल तुम्हारे कितना प्रोडक्शन हुआ, तो उसने कहा कि ये खेती वगैरह तो मैंने छोड़ दी, अब तो मैं क्या कर रहा हूं, पशुपालन कर रहा हूं, पशुपालन कर रहा हूं, ठीक। मेरे पास में इतने पशु हैं और 300 लीटर मिल्क, यानी 300 लीटर दूध इस साल प्रोड्यूस हुआ, ठीक है। काल्पनिक उदाहरण है, थोड़े से छोटा अमाउंट लिया ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। तो अब आप एक इकोनॉमिस्ट हैं, आपको बोला जाए कि क्या इसने फायदे का सौदा किया है या घाटे का सौदा, तो आप लोग कैसे बताएंगे कि फायदे का सौदा है या घाटे का सौदा? मतलब पहले ये क्या कर रहा था, गेहूं प्रोड्यूस कर रहा था, उसके बाद में ये पशुपालन कर रहा है, तो इसने सही किया या गलत किया? क्योंकि इसकी कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं है, कोई मौद्रिक मूल्य नहीं है, तो आप कंपैरिजन कर ही नहीं सकते। इसलिए हमें किस चीज की जरूरत पड़ी? मौद्रिक मूल्य की, मॉनेटरी वैल्यू की। और मॉनेटरी वैल्यू निकालने का फॉर्मूला क्या है? जो क्वांटिटी है उसको प्राइस से इंटू कर दो, मात्रा को कीमत से गुणा कर दो। अब हम कंपैरिजन कर सकते हैं। देखिए कैसे, तीन क्विंटल गेहूं हुए थे, ठीक है, मान लीजिए एक क्विंटल गेहूं की प्राइस है दो हजार रुपए, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक क्विंटल गेहूं की प्राइस है दो हजार रुपए, तीन क्विंटल गेहूं हुए थे, कहने का मतलब छह हजार रुपए, ठीक है, छह हजार रुपए का प्रोडक्शन हुआ। और यहां पर हमने कहा कि पशुपालन में हमने तीन सौ लीटर दूध प्रोड्यूस किया, और मान लीजिए दूध का भाव है फिफ्टी रुपीज, आप मान लीजिए, ठीक है, तो करिए मल्टीप्लाई करिए, कितना हो गया, पंद्रह हजार, ठीक, पंद्रह हजार आ गया आपका। अब आप लोग कंपेयर करके बता सकते हैं कि आपने सही किया या गलत किया। अब आप कंपेयर करके बता देंगे कि जब आप गेहूं का प्रोडक्शन कर रहे थे तो तीन किलो सॉरी तीन क्विंटल गेहूं प्रोड्यूस हुए थे, एक क्विंटल गेहूं का भाव था दो हजार रुपए, यानी कि आपने छह हजार रुपए का प्रोडक्शन किया। और इस साल आप बोल रहे हैं कि आप पशुपालन कर रहे हैं और तीन सौ लीटर दूध प्रोड्यूस हुआ है, ठीक है, तीन सौ लीटर दूध प्रोड्यूस हुआ है, एक किलो दूध का भाव है पचास रुपए, तो आपने कहा कि पंद्रह हजार रुपए का प्रोडक्शन हुआ है, ठीक है, पंद्रह हजार रुपए का प्रोडक्शन हुआ है। लेकिन अब आप क्या कह सकते हैं कि आपने सही किया या गलत किया? अब आप कह सकते हैं आपने सही किया, क्योंकि पहले आप छह हजार का प्रोडक्शन कर रहे थे, अब आप पंद्रह हजार का प्रोडक्शन कर रहे हैं, तो आप बोलेंगे कि अब वो वापस किसानी विसानी में मत जाना, ये तुम्हारा बिल्कुल सही चल रहा है, ठीक है। तो मौद्रिक मूल्य क्यों जरूरी है, आ गया समझ में? कंपैरिजन के लिए जरूरी है। चलिए, GDP आप लोगों को समझ में आ गया, एग्जाम्पल से समझ लिया, डेफिनेशन से समझ लिया, और ज्यादा एलाबोरेट करके समझ लिया, ठीक है। अब है आपका GNP, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। लिखा गया है कि एक निश्चित समय सीमा के दौरान किसी देश के सामान्य निवासी के द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तु और सेवाओं का मूल्य GNP है। मैंने जब आपको शुरू में पढ़ाना शुरू किया था तो मैंने कहा था भारतवासी की इनकम, जो भारतवासी है उसकी इनकम जो होगी वो हमारी GNP में आएगी, और हमने लॉयर की इनकम को इंक्लूड किया था। अब देखिए, मैं थोड़ा सा प्रैक्टिकल एग्जांपल देती हूँ आपको विराट कोहली का, ठीक है। विराट कोहली गया, मान मान लीजिए लंदन गया, ठीक है, वहां पे टेस्ट मैच हो रहा था, खेलने के लिए गया, वहां पे जाने के बाद में आ, किसी कंपनी ने बोला कि चलो यार आए गए हो लंदन तो अब एड शूट करके जाओ, ठीक है, एडवर्टाइजमेंट शूट कर दो। विराट कोहली ने सोचा ठीक है ना, आए ही हैं तो शूट करके चले जाएंगे, और वहां से उसको इनकम जनरेट हुई। तो उसकी इनकम को हम लोग जब GDP कैलकुलेट कर रहे थे तो हमने कैलकुलेट नहीं किया, क्योंकि हमने कहा कि भारत की धरती पर होनी चाहिए इनकम, तो GDP में हमने उसको इंक्लूड नहीं किया। लेकिन GNP में हम उसको इंक्लूड करेंगे, क्योंकि विराट कोहली है तो भारतवासी ना, वहां तो टेस्ट मैच खेलने गया है, वापस आ जाएगा भारत में तो पैसा भारत में ही लेके आ रहा है, तो उस पैसे को हम किस में इंक्लूड कर लेंगे, हमारे GNP में इंक्लूड कर लेंगे। ठीक है, समझ आ रहा है। चलिए अब देखिए ये जो सामान्य निवासी है इसको मैं थोड़ा सा आपको समझाती हूँ। एक तो होते हैं आपके दो तरह के निवासी होते हैं, ठीक है, भारतवासी या निवासी जो है वो दो तरह के हो गए आपके। एक तो होते हैं आपके एनआरआई और एक होते हैं आपके आरआई, ठीक है, रेजिडेंट इंडियन और नॉन रेजिडेंट इंडियन। एनआरआई कौन होते हैं, जो छह महीने से अधिक, छह महीने से अधिक भारत से बाहर हैं या विदेश में हैं, वो कौन हो गए हमारे एनआरआई हो गए, ठीक। और रेजिडेंट तो आपको पता ही है जो इंडिया में रह रहे हैं, जैसे मैंने विराट कोहली का बोला तो एक महीने के लिए टेस्ट खेलने के लिए गया है, एक दो महीने में वापस आ जाएगा, तो है तो भारत का वासी, ठीक है। एक है एनआरआई, एक है आरआई, और एक होते हैं आपके फॉरेन वाले लोग जो इंडिया में आते हैं कमाने के लिए, इनकम जनरेट करने के लिए। जैसे मैंने आपको मैकडी का एग्जाम्पल दिया था, तो मैकडी विदेशी है ना, भारत में आया है। हमने तीन केस देखे, एक तो रिलायंस का देखा जिसके अंदर रिलायंस भारत का ही है, भारत में बिजनेस कर रहा है। एक हमने मैकडी का देखा कि मैकडी यूएसए का है लेकिन भारत में बिजनेस कर रहा है। एक हमने लॉयर का देखा कि लॉयर भारत का है लेकिन बाहर गया। तो GNP में किसको इंक्लूड करेंगे? GNP में क्या कहेंगे कि जो हमारा GDP है उसमें क्या प्लस करेंगे, इंडियन रेजिडेंट अर्निंग अब्रॉड, हमारे यहाँ से जो लोग बाहर गए हुए हैं उनकी इनकम, उसमें से माइनस कर दो foreign resident earning in India, जो बाहर के लोग इंडिया में रह के कमा रहे हैं, प्लस माइनस जो भी आएगा यहाँ पे सेट कर दो, आपका क्या आ जाएगा, GNP आ जाएगा। और यही मैंने आपको पहली स्लाइड में भी समझाया था, ठीक है। विदेशों में GNP कैसे निकालेंगे, GDP प्लस विदेशों में कमाई करने वाले भारतीय निवासी और भारत में कमाई करने वाले विदेशी निवासी, इनका जो भी बैलेंस आएगा उसको एडजस्ट कर दीजिए, आपके पास में GNP आ जाएगा। काफी सारे एग्जाम्पल्स की हेल्प से हम लोगों ने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया, और आज की क्लास अगर समझ में आ गई तो National Income की आने वाली दो क्लासें आपको बहुत आराम से समझ में आने वाली, ठीक है। इसलिए मैं आपको इतना ज्यादा थोड़ा समझा समझा के स्लो स्लो भी पढ़ा रही हूँ और डिटेल में पढ़ा रही हूँ, एग्जाम्पल दे दे के पढ़ा रही हूँ, क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। अब आपके सामने आता है NDP, वहां पर था जी यानी कि ग्रॉस, यहां पर है एन यानी कि नेट। अब नेट और ग्रॉस में क्या फर्क है, फॉर्मूला पूछा जाएगा, सिंपल सा बता देती हूँ, ठीक है। देखिए जब आप GDP में से आपको निकालना है NDP, ठीक, NDP निकालना है ना। जब आप GDP में से माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन तो आपके पास में क्या आ जाएगा? NDP आ जाएगा। और लॉजिक आप लोगों को पता है, डेप्रिसिएशन का मतलब होता है मूल्यह्रास। क्या होता है? मूल्यह्रास। थोड़ा सा लॉजिक भी अगर मैं आपको समझाऊं तो देखिए, मान लीजिए कोई कार है, वो आप लोगों ने परचेज करी या प्रोड्यूस हुई 1 अप्रैल को, ठीक, और साल भर तक आपने उस कार को खूब चलाया, भगाया, मस्त गड्ढे वड्डों में डाला, आपका इंजन भी प्रॉब्लम क्रिएट करने लग गया, ठीक है, उसके जो गेट वेट है वो भी बिल्कुल हिलने लग गए। कहने का मतलब क्या हुआ कि अगले साल 31 मार्च तक, एक साल आप उसको यूज कर चुके हैं, क्या उसकी वैल्यू उतनी रहेगी या फिर उसका मूल्य वैल्यू में कुछ कम हो जाएगा? ऑब्वियसली बात है, डेप्रिशिएट होगा, मूल्य ह्रास होगा। तो जब भी हम नेट कैलकुलेट करते हैं तो हम बोलते हैं कि इसका जो डेप्रिसिएशन है, जो मूल्य ह्रास हो रहा है, इसको माइनस कर दो, तब आपके पास में क्या आ जाएगा? नेट आ जाएगा। यानी कि NDP निकालना है, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट निकालना है, तो GDP में से डेप्रिसिएशन को माइनस कर दो, आ जाएगा, ठीक है। और ठीक वैसे ही है आपका NNP, नेट नेशनल प्रोडक्ट। यहां पर पहले था GNP यानी ग्रॉस, अब है नेट। तो अगर हमको NNP निकालना है तो हम क्या करेंगे, जो हमारा GNP था, जो हमारा GNP था यानी कि पहले ग्रॉस था, अभी क्या है नेट, एनपी एनपी तो सेम है, तो GNP में से माइनस कर देंगे डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, तो आपके पास में क्या आ जाएगा, NNP आ जाएगा। मूल्यह्रास को हम माइनस कर देंगे GNP में से, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को ये जो चार कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझे, GDP, GNP, NNP, ठीक है, काफी अच्छे से समझ में आए होंगे, क्योंकि आज की क्लास अगर आप लोगों को समझ में आ गई है तो बहुत ज्यादा चांसेस है कि आने वाली क्लासेस आपको और अच्छे से समझ में आ जाएंगी। तो इतने ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए बने रहिए Digital Tyari चैनल के साथ में, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.